नमस्कार आपका YouTube Online Classics में स्वागत है आज हम बात करेंगे गंद्रिये पादब गंद्रिये औसधी एवं सागंद पौधाप संस्थान सी मैप के बारे में सी मैप क्या करता है इसकी स्थापना कैसे हुई और इसका कारिछेत्र कैसा है कैसे कैसे कारे करता है और कैसे नियंत्रित करता है चीज़ों को तो इससे पहले हमने जो बनाए थी भारतिये किस्था पद्दती पर बहुत सारी वीडियो थी उसी से रिलेटिट ए भी है जिसे कहावत है कि अच्छी नीद निरोगी काया तो और बाकि सब तो यह जो है जीवन के सुखी के हैं कि अगर हमें अच्छी नीद आ रही है हमारा स्वस्त अच्छा है तो बाकि सबसे बड़े गरीब है क्योंकि आप अच्छी चीज़ों का स्वास्त नहीं ले पाएंगे सांसारिक सुख है जो उनको भी नहीं भूब पाएंगे इसलिए निरोगी काया हमारे लिए अवस्त हैं तो यह केंद्रिय संस्थान है इसमें जो है काया को कैसे निरोगी के रखा जाया स्वास्त को करें सही रखा जाए उसके बारे में भी बहुत सा रखा तो चलिए आज हम बात करते हैं सी मैप के बारे में तो सी मैप बेसिकली CSIR बैग्यानिक तथा केंद्रिय अनुसंधान परशाथ भारत का एक इस्टिटूट है इसमें जो CSIR है वह मदरवाड़ी है और उसके अंडर में बैग्यान के बहुत सारे संस्थान जो है वो कारी करते हैं वो चाहे हमारे जिसके च्छित्र में हो मैथमेट्स हो इंजिनरिंग हो या दूसरे और घराने के लिए Technology बाराब आनाने के काम करते हैं उन्हीं इस्टिटूटों में एक गुरुप हमारा आता है जिसे हम कहते हैं सी मैप जो एरोमेटिक और मेडिसल प्लांट के रिसर्च रख रखाओ और उत्पादन से संबंदित सबकाम है तो सी मैप बेसी कली जो कंद्रिये और सागंद पौधा संस्थान लखनव में इस्तित है यह बेसिकली बहुत जगह है कुक रैल जो एक समय में रिजर फारेश्ट हुआ करता था उसी इस्थान पर इसकी इस्थापना की गई है और बहुत खूंसूरत प्रांगण है इसका सेंटर श्यूटा मेडिशनल एंड अरोमेटिक प्लांट्स पापूलली नोन आज सी मैप इस दा फ्रॉंटियार प्लांट रिसाच लेवर्टरी कंसल आफ साइंटिफिक एंड इंडिस्टियल रिसाच इस्टिवलस ओरिजिनली एस सेंट्रल इंडियन मेडिशनल प्लांट इन नाइंटीन फिटीनाइन तो इसकी जो स्थापना की गई थी भारतिये केंद्रिये अश्यदी पादप संग्ठर के नाम से इसकी स्थापना उनने सों सट में की गई थी सी मैप इज स्ट्रिंग मल्टी डिसीप्लिन री हाइव क्वाल्टी डिसर्च इन बालोजीकल केमिकल साइन्सिस एंड एक्स्टेंडिंग टेक्नोलोजी एंड सर्वेस तुदा फार्मार्स और इंटर्पनोर अफ मेडिक मेडिशनल एंड अरोमेटिक प्लांट्स विजिट रिसर्च हेड़कॉर्टर अट लखनव एंड रिसर्च सेंटर आफ गंलावर हैजराबाद प नखल दिया नए टेक्नोलोजी और सर्विसिस को इजात किया और उन सब चीजों को जो इंडिश्ट्रिस्ट थे फार्मर्स थे उन सब चीजों को ट्रांसपर किया और लखनव हेटकॉर्टर की साहिता के लिए चार और रीजिनल सेंटर्स खोले गए जिनमें बंगलावर है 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 और बंगलायर जो है वो दच्छण पच्छिम के लिए को कभर करता है है जो भारत को बढ़ करता है और पंथ नंगर उत्ता भारत को कवर करता है और बाकी वचेव होगे को लखनवु चेंटर माला वा इनिशली सेट अप एज सेंटल इंडियन मेडिकल मेडिशनल प्लांट और्गनाजेशन इन 1957 विदा मेंडिट टू बर्क एज स्टीमुलेट रिसर्च अन मेडिशनल प्लांट सबसेकेंटली अरोमेटिक प्लांट आल्सो ब्रॉट अंडर इट्स अमिट तो जब यह सी आई मोपी के नाम से जब इस सेंटर स्टार्ट हुआ 1957 में तब इसमें सबसे पहले इनका उद्श था कि रिसर्च को यानि कि जो हमारे सुगंद वाले पौदे हैं और सदिये पौदे हैं उनसे जुड़े हुए सोध कारे को बढ़ाया जाए लोगों के बीच फलाया जाए को यह इस्टिटूट हमारा इस्टार्ट हुआ था रिस्ट्रक्टिब एट सेंटर इस्टिटूट अब मेडिशनल अन अर्मेटिक प्लांट सी मैप इन्दा यह नाइंटीन सेवेंटीएट और नाइंटीन सेवेंटीएट में सी आई मोपी का नाम बदल कर सी मैप रख दिया गया इस्टिटूट सिफ्टी टूज़ा प्रिजेंट केंपस है नियर कुक्रायल फारेश्ट लखनों इन नाइंटीन एटी तो 1980 में से लखनों के पाच कुक्रायल है मारा बहां पर इसको सिर्फ दिया गया और उसके बाद स अधराबाद पंत्रगर पुररिया बहां वे इसी तरीके के कंपस को डवलप किया गया है अब सी मैप के मेंडिट क्या है उद्देश से क्या है का करने के तौर तरीके क्या है इस इंगेश्ट अमल्टी डिसीप्रिनरी हाइए क्वालिटी रिसर्च अग्रिकल्चर वालोजी कल चैमिकल साइट एक्ट्री टेक्न टेक्नोलोजी सर्विसिस तो ग्रोर इंट्रप्रेवर से फाव मैप संब फालूइं मेंडेश्ट पहला काम है नही नहीं टेक्नोलोजी क्यों रिजध करना गें फिव्य मिंटेशन के लिए न मेर्म space को ऐंको ऑन के बात पाद के बात फावदों से बने हुए चीजें और उनको बेचने के के लिए मार्केट की एंटरी बनौर से जो डबलब करना इसका में मेंडेट निकिसान और मार्केट इस तीनों का संगम बनाने काम सीमय करता है वो फार्मर के लिए आधनिक पौद अच्छे पौधे प्रवाइटवर कराता है किल्टिवेशन के लिए उनसे प्रोड़क्षन होता है پ्रोडक्षन के बाद जो हमार रे मतेर्ली वोंसे कयामिकर प्रोसेसींग होती है और क्रोमिकल प्रोसेसिंग से बहुत सारी मेडिसन्स बनती हैं जिनको मार्केट में सेल करते हैं तो पूरा नेटवर्क बराने काम काम कौन करता है सीमेप करता है पनी काम काम करता है, तो और आम ए च्रीपरिजोड़न आर प्रींप ऀस्हूर्केश से लिवीबigent राइवर्केष देवेड प्रो टो Εस्पर क्नीजिब्र निशन्मी टीमें काम करता है and modeling yield determines herbal product and formulation for bitter lives knowledge management for the enhancement of dissemination of r&d research and deployment human resource deployment research the basic and applied area of cmaps तो ये सभी कारे जो है cmap के द्वारा control ही जाते हैं CSIR cmap research center bangalore तो जो ने बात की center तो जोर्ल सेंटर बनाए गये थे तो CSIR cmap research center bangalore इस साउथ journal center है इस बन आप देचेस्ट research of CSIR center suite of medicinal aromatic plants headquarter at laknow that suggest multi-dumnal disease or medicinal aromatic plants the center established in 1959 and located 30 acres land in ala sandra near yellow elangra since incipient the center has been actively working the benefits of maps farmers interpersonal shop industry of karnataka tamilnadu kerala and the pradesh and karnataka तो यह एडिया इनकी जों करता है तो हम लाड़ू के रला करनाटक और अद्धा प्रदिस चार स्टेट्स हैं जिन में होने बाले cultivation processing और बहा के climatic zone को जो प्लांट साउपर इकार करते हैं it has contribute significantly research development of several chemical bio-bibial medicinal aromatic crops suitable for semi-arried tropical region of South India area work as the center in achievement of CRC medicine center मारा था बगलोर का उसका acronym है CRC B तुरी नहीं बहुत सारी जैसे की अमारी प्रजार्ती है लेमिंग्रास की कावेरी यह हाई इल्डिंग बाराइटी है उसको डबलब करा निर्मर डाइबैक रजिस्टेंट बाराइटी आफ प्रेंट्विंकल धावल हाई एल्कॉलाइटि इल्डिंग बाराइटी आफ प्रेंद इन क्रिस्टेंट तक प्रोसेस की ब्राइब्हादी उसमें इसमें कि मात्र जाता है है कि स्रिष्था हाई ये लिग बराइटिया पचावली है पचार भी ऐडिक बर्याटियो ये प लेमिन ग्रास अटा जिरणियो रिच 90% हाई लिएडिग राइटियों लेमिन ग्रास अक्साई ताइमोल रिच बराइटिया ओसिमम गेस्टिमम और लिनोल रिच बराइटिया ओसिमम बैसिकम तो इन में हमने क्या था कि यह इस प्रोड़क्ट के लिए हम कल्टिवेशन कर रहा है उसका पहला उदेश होता है कि जो हमें चीज चहिए है जो मैडीशन बनानी है उसकी वैलू उसका एमाउंट प्लांट की अंदर कैसे बढ़ाया जाए जिससे कि हमें जो प्रोड़क्शन मिले वह बड़ी मात्रा में मिल जाना चाहिए क्योंकि हम जब बात करते हैं उस प्लांट की एडवांस प्लांटमेंट की हो सकता है कि जो प्लांट बाइट कंडिसन म मिलता है तो तो हुआ है कि उसमें केमिकल या इसका मात्रा में हो उसको जेरेटरिंग इंजिरिंग के द्वारा प्लांट ब्रीडिंग के द्वारा और दूसरी प्रिशु कल्चर के द्वारा कि उसे ऐल उत्पादन की चंता को प्लाइट में बढ़ा के बड़ी मात्रा में उत्पादन हासिल कर सकते हैं इसे किसान और हमारे रिसर्चर को और इंट्रक्रों सत्यूनों को फाइदा अब बात करते हैं सी मैप हजराबाद की इसकी स्थापना जुलाई 1982 में की यह थी और बारा है एक्टर में फैला हुआ है है हजराबाद रिशाच सेंटर बाज इस्टिविलिस इन जुलाई 1982 और 12 हेक्टर एरिया इस इस्टिटूट आप मेडिशन अर्मेटिक प्लांट्स यह एरिया बेसिक लिक्या करता है इस इन फोकेसिंग एंड प्रमोटिंग सी मैप ग्रीन टेकन लोजी इंडेकिन प्लिटू अर्थ भारत में टेकनलोजी को बढ़ावा देने काम करता है सीमेप सेंटर पंथनगर सेंटर श्यूटाप मेडिशन अर्मेटिक प्लांट रिश सेंटर आफ सेंटर इंडियन मेडिकल प्लांट और जेशन एट हल्दवानी विज फ्रेम 15 एकर इंटराई रीजन आफ उधम सिंग नगर एंड एक्षेंडिट इसकी स्थापना फरवरी 1963 में की गई थी और उत्तर भारत के तराई रीजन को कंट्रोल करता है हल्दवानी के पास 50 एकड़ के अरिया में इस्थापित किया गया था उसके बाद उधम सिंग नगर में सिफ्ट करके इसको सब्सक्राइब में विश्तित किया गया 1967 इन 1979 इस प्रिजेंट लोकेशन आप रस्ट्रक्शन आफ ऑफिस विल्डिंग पहले की लोकेशन थी आफिस बना दिया गया प्रिशा सेंटर पंत्रगर इलोकेटिट बीट बीन कोडिने इल्टिटूड लेट्रिटूड में दिया गया है फुटिल आफ नार्दन इंडिया में इसको डब यह हमारा सेंटर सही जहां पर काम होते हैं लेवर ट्रीज यहां पर कंट्रोलिंग भी है और सेंटर पुररिया सेंटर के बारे में बात करते हैं यह सेंटर इस्टिटूट अफ मेडिसनल अर्बिटिक प्लांट रिसा सेंटर यंगेश्ट सेंटर आफ सी मैप सोचेटिट अन दर लैप्स आफ बेस्टन हिमालया ऐज इस्टिबिलिस्ट इन 19055 इन अरिया अफ 10 hectare इस लोकेटिट एंड कत्यार वैली आफ बागेश्व अर्डिष्टिगा उत्त्राखण सेंटर इंस्टू डवलाफ एज सेंटर आफ एक्सिलेंस आफ मैप साफ हमालया तो भी बना हुआ है बढ़ियासा मालया की बादियों में सेंटर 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 है यह पे हाईली कि अच्छे प्लांटों में त्यार करना अच्छे बीड त्यार करना उनसे मेडिसन निकालना प्रोसेसिंग करना और मार्केट में उन्हें डिस्टिटिउट करना उन पर रिसेर्च करना कि उनका एफेक्ट क्या होगा यह सब काम लवोटीज में किया जाते हैं C-MAP is a unique lab of kind that entire globe by head, a time, even the time of establishment as a ripple effect of C-MAP as a success and contribute other research establishment have now started seriously considering MAPs in their portfolio. C-MAP is the equipped with state-of-the-art, multi-disciplinary laboratory, ultra-modern instruments, facility and scientific expertise in the agriculture, genetics and plant breeding, molecular taxonomy, molecular and structure biological plant, biotechnology, biochemistry, microbiology, bioenergy and chemical sciences apart from development of herbal products. So, these are all the laboratory and labs where agriculture is a good scientist, a good variety, genetics, which can change in plant plant. So, these are the ones that we can achieve in this particular work with the process of chemical, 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 and chemical sciences. The plant will be beneficial to the plant, which is this kind of chemical chemical system. We have to help in our nuclear plant, which are common तो हमारे हीड़क वाटर है सीमेप लखनू में यहां पर डी एने बैंक बनाया गया है कि इसू कल्चर बैंक बनाया गया और जीन बैंक की इस्थापना की गई है जहां पर सीड बगारा रखे जाते हैं फृद्ध जीन बैंक आप डिफरेंट ब्राइटी आप मैप्स मिन्टे सीमेप लेब टू मार्केट में प्रोड़क्ट बन गया हमारा फार्मर बन गया अब मार्केट में कैसे होता रहा जाए सीमेप हैज बीन डाकुमेंटेटिड क्रिएटिंग साइंटिफिक नॉलिज बेस रिलेवेंट तू मैस फार्जट इफिसेंट उटिलाजिशन फैचिल बनाते हैं इसको मेंग जिन्स में पेपर में रिसेंट किया जाता है और स्को मार्केट में पिशिकर क्रके से इसको और सभी अगया प्र होने के लिए दीए मननसों को भी भारा फायदेवन मिलता है जो लाब जो है उसी में अब के दोरा प्रोबाइड करा जाता है इस तरीके से लेव जो है वह मार्केट तक चीजों को उताने का का मुझा भाषा प्रोडक्शन में त्यार किये गाया है जैसे जैल है मास्कीटो है और बहुत सारे मौसरी है teen ने महां है बहुत सारे मार्केट में सल था है studying Physics on strategy medicine और हमारे जरूरत के सवाहन के रूमें इसको घरीलू चीजों के मूमımız जो ही जो हुज करत उसको तो सबिए है उसमें माई को निल को ट Iya टेक्न लोजी-बिकमी की हिए विद सिम्टम्स लाइक इचिंग अगर हमारे पास दाद खाल हो जाता है तो माइको निल भारती ये दवाह है और जो विशीकली सी मैप को द्वारा तयार की गई और मार्केट में आपको परचेज मिल जाएगी लुटम्स टेज्ट का और जो हमारा इसमें सब डी जाती है कि बना रहा है वो किसी तरीके से हमारे इन्वार्मेंट को या हमारी हेल्थ के लिए अच्छा है या नहीं है वो सभी डिटेल्स आपको इस पर मिल जाएंगी इसमें उसी तरीके से ग्रेणियम एक्टिवेट हमारा प्रोड़क्ट है और जो डेंट्रक वगारा में यूद करते हैं जो हमारा हर्बल सैंपू हमारा ज्रेणियम एक्टिवेट हर्बल सैंपू इसको भी करिया गया तो जिनको ज्रेणियम है बाल हेरिंग की प्रावलम्स है उनके लिए बहुत अच्छा प्रोड़क्ट है इस तरीके बहुत सारे और द भी सान मारकेट सब के बीच में जो हम नॉलिज है जो हमारे पास घ्यान है सी मेनफ के पास और जोooo अंद तकनिकी होım उसको लोगों में सेयर चर्ने के बढ़ने के लिए मार्केट को बढ़ने के लि только-we Musht original के जाता है CMAB Genebank Stabilis 1993 as follow-up action, taken in the summit, G15 Countries Held, Terriers, is one of the third national gene bank of the country, focus conservation of maps of India in the form of seed, field, tissue and DNA banks. CMAB has been designated PPB and FRA, Protection of Plant Variety and Farmers' Rights Authority, as the nodal laboratory for the plumbing, national test guideline of plant variety, protecting DUS, distinctive uniformity and stability, testing of medicinal and aromatic plant of seed, species, national diversity authority of India has recognized CMAB as a designated national Repository under Biological Diversity Act 2002, keep safe, custody, specimen of different category of biological materials, these are all the work that we have done. We are showing you how to distill our distillation plants. अपने agriculture land पर ही जाके सीधे डारेक्ट तो है रा मटेल को प्रोसेस कर सकते हैं और बहां से निकालकर हम प्रोड़क्ट को मार्केट के लिए तैयार कर सकते हैं रिप्रोड़क्ट को बैचने के लिए प्रोसेसिंग बहुत साथ डिफरेंट मसीनर मार्डल से दे रखें इसकते हैं नेशनल इंटर्नेशनल लेंगें आपके बहुत सारे समंद्ध दूसरे इस्ट्रिटूटों के साथ में जिनसे की हम ने बताता है नौलिज को शेरिंग करते हैं और उनकी नालिज को लेते हैं अपनी नालिज को देते हैं और उनसे हम बहुत बढ़ा काम कर सकते ह है तो कुछ हमें आपको यहां डिटेल्स बता रहे हैं आई मैप इंटरनेशनल मेडिशनल एरोमेटिक प्लांट्स हैज में रिगनाइज़ फोकल पॉइंट आफ साउथ इस डेसिया इंटरनेशनल सेंटर आफ सेंटर फार साइंस एंड हाई टेकनोजी उनाइट नेशन्स इं हम प्रिजेंट टाइम में बहुत अच्छा प्रोडक्शन कर रहा है रोजायल का बहुत अच्छी बराइटी बना रहे हैं तो इस तरीके से हम कोलो बरोसर में दूसरों के साथ जोए नई टेकनोजी को डबलब कर सकते हैं और इसे अपने किसानों को देश बासियों को लाब पहुचा सकते हैं एड नेशनल लेविल सीमयप है इस्टिबिलेस ऐलाइंस इंडियन इस्टिट्ट आफ एपनी कल्चर रिसर्च गांधी नगर गुजरात नार्थ इस्ट हिल इनिवरिस्टी टेकलोजी जोरहाट और मल्टीपलर एफेक्ट आफड़ एंडवर जबेस्ट नार्थ इस्टा रिजन रिस्टेबली तो हमारे छेत्री इस्टिटूट है उनके साथ भी सीमयप के काम करने का बहा पर इस्टिती में है सिस्टम में एक हिस्टा है Academic Alliance Mentoring Your Minds The sharing common desire to explore extend strength of functional relationship between universities, national institutes, laboratories, CSIAC has signed M.O.US with the several universities including Javallana University, J.B. Panth University, Uttarakhand, Chan-Sekharajad University, Electoral Technology, Kanpore, Bharara-Shindhu University, University of Allahabad, Lakhnu University इनके इनके बच्चे बहां काम करने जाते हैं उनके बच्चे इहां काम करने जाते हैं इससे manpower और हमारा जो ग्यान है knowledge है, technology का धरप्रदान होता है जिससे जो देश है उसको बहुत तेजी से उस पर काम किया है नमस्कार आज हमारे इस वीडियो में इतना ही सीमेप के बारे में नेक्स्ट मिलते हैं नए इस्ट्रिटूट के बारे में नई सूचना के साथ तब तक के रिए नमस्कार धन्यवाद